जब से सत्या एक अपाहिज की तरह हो गया है तब से विराट की भी हमदर्दी बढ़ गई है उसके प्रती आखिर भाई जो ठैरा पर सत्या को विराट की ये हमदर्दी बिल्कुल पसंद नहीं और विराट को धुतकारता है और सई सब कुछ चुप चाप देखती है और अब तो विराट वीनु को भी लेकर आता है सत्या के पास ताकि उसको मनुबल मिले क्योंकि आखिर सत्या वीनु को जूनियर डॉक्टर कहकर पुकारता था और वीनु को भी बड़े होकर एक बहुत बड़ा डॉक्टर बनना है पर सई अपने आपको नहीं रोक पाती ये स उसके साथ कि जब वो तैयार हुई थी अपने दिल की आवाज को बुलंद करने के लिए और विराट को अपनाने के लिए कदम बढ़ाई थी तब ही आज उसे मजबूरन सत्या के पास वक्त गुजारना पढ़ रहा है क्योंकि वो उसे भी तो ऐसी हालत में छोड़ कर नहीं ज साथ और कोई मजाक नहीं कर बैठे और वो विराट को कभी बता ही नहीं पाए कि वो उसे कितना प्यार करती है सबसे ज्यादा और अब क्या सत्या जिसे पता है कि सई और विराट कभी एक दूसरे से अलग हुए ही नहीं थे और जितना प्यार विराट सई से करता है उतना ही प्यार सई भी विराट से करती है तो क्या अब सत्या ही कोई बड़ा कदम उठाएगा और सई को वो प्यार महसूस करने देगा जिसके लिए उसकी रूँ तड़प रही है पर सत्या अब क्या करेगा वो भी तो सई के बगेर अब नहीं जीना चाता उसे प्यार जो करने लगा है तो क्या अब ये लम्हा सत्या कुर्बान करेगा सई के लिए एक अच्छे दोस्त की तरह और क्या सई को खुद इस तड़प से बचाएगा जो वो विराट के लिए महसूस करती है देखते रहिए घुमे किसी के प्यार में प्यार में इस तरह